इसके घर में सुम्बुल फसी एविल शार्क्स के बीचो बीच किसने कही है ये बार आईए जानते इस वीडियो में नमस्कार मैं सुम्बुल स्वागत करती हूँ आप सभी का उखमाने चानल पर बेसिकली आपको बता दू कि सुम्बुल को लेकर लगातार कई ऐसे लोग हैं जो काफी ज्यादा वेल वरिड है उनके एज को लेकर और इस एज में जो सुम्बुल पागड़ अप हो चुकी है बिग बॉस के घर में ऐसे में सब एतरास जता रहे हैं और इस पर सुम्बुल के उपर लोगों को दया भी आ रही है उनमें से एक है बिग बॉस के ही एकस कॉंटेस्टेंट राहुल वैद्य राहुल वैद्य ने बेसिकली ट्वीट करते में लिखा तोडेय आई फेल्ट रीली बाड फॉर सुम्बुल शी इस अ किड और लोग उसे हर चीजों में ड्राग कर रहे हैं बिसिकली सुम्बुल इस लेटरिली अ किड और वो थस गई है एविल शार्क के बीच बिग बॉस को अपने घर के अंदर कॉंटेस्टेंस की एंटरी के एज को काफी ज्यादा 24 तू 26 करने चाहिए तो ऐसे में कॉंटेस्टेंस की एज इतनी लिमिट होनी चाहिए ताकि वो बिग बॉस के घर में एंटर कर सके किड्स को नहीं एंटर करने देना चाहिए बिग बॉस के घर में एस वी आल नो जा सुम्बूल की एज है शी इस जस नाइटीन और इस तरीके से देखा जाए तो सुम्बूल हैंडल ही नहीं कर पा रही है बिग बॉस के घर को और उनके अंदर चलने वाले पॉलिटिक्स को इससे देखते हुए राहुल वैदी को काफी दया आ रही है इसके बाद उन्हें ये ट्वीट करते हुए सुम्बूल के लिए ये कहा है कि सुम्बूल बिचारी एविल शार्क्स के बीचों बीच पस गई है या लगता है आपको राहुल वैदी केट स्टेटमेंट से आप कितने अग्री करते हैं हमें बताएं कमेंच करके तिल दें स्टेए टून तो आरशानन